Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन लेकर आई हूँ related to your Dr. B R Ambedkar University Delhi. So मैं आपको बता दूँ ये एक Government University है और इस यूनिवर्सिटी ने अपने PhD Admission से रिलेटेड कुछ नोटिफिकेशन जारी करी है। सो उस नोटिफिकेशन को मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। सो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी प्रोग्राम के लिए आपके कितने सीट्स इन्होंने अलॉट करे हैं, किस तरीके से प्रोसीजर होने वाला है एडमिशन का, एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस तरीके से फिलअप करना है, ये सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मैं अपने चैनल पर डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के जो PhD एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं उनके लिए कैंडिडेट्स को प्रिपेयर करवाती हूँ। सो मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि सारे वीडियोज़ के अपडेट आपको मिलती रहे। सो जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर हम Dr. B R Ambedkar University Delhi की Official Website पर है, ऑफिशियल पेज पर है और ये जो ऑफिशियल लिंक है इस लिंक को मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रखा है। अब वहां से डायरेक्टली इस पेज को एक्सेस कर सकते हो। अब इस पेज पर आप देख रहे हो राइट साइड में एडमिशन्स, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। एडमिशन्स पर क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप का पेज ओपन हो जाएगा। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, देन यहाँ पर आपको PhD एडमिशन्स यहाँ पर आपको क्लिक करना है। PhD एडमिशन्स पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको स्क्रॉल डाउन करना है। आप देख रहे हो एडमिशन 2021 एंड 2022, उसी के नीचे आपको एक लिंक दी गई है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म। सो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर उन्होंने मेंशन कर रखा है आपकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको लास्ट फ्राइडे 15 अप्रैल 2022 से पहले आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है। अब आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करा अभी तक तो यहाँ से आपको न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिलअप करना है। देन हम बैक जाते हैं। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका है तो आप यहाँ से लॉग इन कर सकते हो। सो इस तरीके से आपको आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, यानी आपको रजिस्टर करना है इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए। अब हम फिर से इस Official Website पर आते हैं। नेक्स्ट इन्होंने जो लिंक प्रोवाइड कर रखी है ये है नंबर ऑफ सीट्स, ये कितनी पीएचडी में आपको सीट्स अलॉट करी गई है इस यूनिवर्सिटी की तरफ से। जैसे कि हम देख रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स में different different number of seats इन्होंने प्रोवाइड करी है। जैसे मैनेजमेंट में 6, डेवलपमेंट स्टडीज में 6, एजुकेशन में 10, ह्यूमन इकोलॉजी में 11, उसी तरीके से इकोनॉमिक्स 6, मैथमेटिक्स 4। सो आप सारी सीट्स देख लीजिए यहाँ से आपके सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग। और टोटल यहाँ पर 105 सीट्स अवेलेबल है फॉर इंडियन स्टूडेंट्स और फॉरेन स्टूडेंट्स यहाँ पर उनके लिए 21 सीट्स अवेलेबल है। अब यहाँ पर इस लिंक पर जाकर उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने के लिए कहा और कुछ इन्फॉर्मेशन देखने के लिए कहा, तो अब हम वो भी देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर उन्होंने बताया आपके 22 मार्च 2022 से ही एप्लीकेशन फॉर्म निकल चुके थे और ला, आपकी लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने की वो है 15 अप्रैल 2022, ये मैंने आपको बता चुकी हूँ। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम फिर से चलते हैं।
नेक्स्ट लिंक पर क्लिक करते हैं। आपके कुछ रूल्स और रेगुलेशन यहाँ पर उन्होंने इस PDF में बता रखे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये PDF प्रीवियस ईयर की है। सो अभी हमें यही रिफर करना है क्योंकि यहाँ पर आपके पीएचडी प्रोग्राम के एंट्रेंस टेस्ट जो होता है उसकी डेट इन्होंने नहीं बताई है, क्योंकि इस यूनिवर्सिटी में आपको पीएचडी प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए एंट्रेंस टेस्ट देना होता है। जैसे हमने देख लिया आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स को आपको किस तरीके से फिल करना है, लास्ट डेट क्या है। अब यहाँ पर हम देखते हैं इस यूनिवर्सिटी के पीएचडी में प्रोग्राम लेने के लिए उसका प्रोसीजर क्या होने वाला है। तो यहाँ पर उन्होंने डायरेक्टली पेज नंबर फोर पर आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रखी है। सो यहाँ पर हम पेज नंबर फोर पर आते हैं और यहाँ पर उन्होंने बताया है procedure for admission. So admission का प्रोसीजर किस तरीके से होने वाला है। सो याद रखिएगा आपका जो एडमिशन का प्रोसीजर है ये एंट्रेंस टेस्ट के बेसिस पर होगा। आपको एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करना होगा। और सिलेबस क्या होने वाला है आपका एंट्रेंस टेस्ट का, तो यहाँ पर उन्होंने बताया है फिफ्टी परसेंट आपका Research Methodology होने वाला है एंड फिफ्टी परसेंट आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक। और अगर आप इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करते हो यानी fifty percent minimum marks score करते हो, देन उसी के बाद आप इंटरव्यू प्रोसेस के लिए एलिजिबल होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो आपका जो एंट्रेंस टेस्ट है उसका पैटर्न मैंने आपको बता दिया। जैसे कि आपका जो पेपर वन रहेगा यानी दो पार्ट्स में आपका पेपर डिवाइडेड होगा, फिफ्टी परसेंट Research Methodology आपको पूछा जाएगा एंड फिफ्टी परसेंट सब्जेक्ट स्पेसिफिक। और आपको इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए भी मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करना है। सो मैं आपको जल्दी से बता दूं कि आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च कर रखा है, जिसमें हम Research Methodology के हर एक टॉपिक पर आपको Video Lectures प्रोवाइड करेंगे। Research Methodology के हर एक टॉपिक्स पर आपको नोट्स देखने मिलेंगे। नोट्स बहुत सिंपल लैंग्वेज में नोट्स है। नोट्स में हमने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर रखा है जो आपके पीएचडी प्रोग्राम में पूछे जाते हैं और जो आपके इंटरव्यू प्रोसेस में भी कुछ Research Methodology से रिलेटेड आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, वो भी पॉइंट्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे नोट्स में। Then ten full syllabus mock test. इस मॉक टेस्ट में हमने हर एक मॉक टेस्ट में फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस कवर कर रखे हैं, जिससे कि आप इजीली आपकी प्रैक्टिस होती है, आपको पता चलता है कि कौन सा आपका टॉपिक, किस टॉपिक पर आप वीक हो। Then finally thousand plus practice MCQs PDF, तो जो, जो कि आपका रिवीजन का काम करती है। तो इस तरीके से हमने Research Methodology का कोर्स आपके लिए डिजाइन करा है। तो याद रखिएगा इस कोर्स को हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर डिजाइन करा है और जो एक्चुअल PhD Entrance Examination में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, वो सारे क्वेश्चंस हमने हमारे इस कंटेंट में कवर कर रखा है। अब प्रीवियसली दो तीन यूनिवर्सिटीज़ का PhD Entrance Examination हुआ था जिसमें स्टूडेंट्स ने हमें फीडबैक दिया था कि हमारे इसी कंटेंट से उनको एग्जाम में डायरेक्टली थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चंस पूछे गए थे, डायरेक्टली एज क्वेश्चंस भी एज इट इज, ऑप्शंस भी एज इट इज, यानी आउट ऑफ फिफ्टी थर्टी फोर्टी क्वेश्चंस उनको डायरेक्टली पूछे गए थे। तो याद रखिएगा अगर आप इस कोर्स को एक बारी आप रीड भी कर लेते हो सारा कंटेंट तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप आपके PhD Entrance Examination में इजीली सिलेक्ट हो जाओगे, पीएचडी प्रोग्राम में आप इजीली सिलेक्ट होने वाले हो।
सो याद रखिएगा, आपको जल्द से जल्द इस Research Methodology का कंटेंट यूज़ कर कर इस Research Methodology के कंटेंट को परचेस करके आपकी प्रिपरेशंस को स्टार्ट करनी है। तो इस कंटेंट को परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है इस पर आपको हमें WhatsApp के थ्रू कॉन्टैक्ट करना है, नॉर्मल कॉल इस नंबर पर नहीं लगेगा। और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, आप वहां से डायरेक्टली हमारे ऐप को एक्सेस कर सकते हो। सो, इस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है Research Methodology के हमारे कोर्स के थ्रू। अब नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन रह गई थी, कुछ एक दो पॉइंट रह गया था यहाँ पर PDF में आपके, वो हम एक बार ही डिस्कस कर लेते हैं। सो, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बता कर दिया आपका एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस किस तरीके से होने वाला है, आपका पेपर पैटर्न किस तरीके से होने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं। सो, यहाँ पर उन्होंने बताया आपका जो एंट्रेंस टेस्ट है उसका जो सेंटर्स है ये आपको नोटिफिकेशन के थ्रू बता देंगे। अभी तक आपके एंट्रेंस टेस्ट की डेट नहीं रिलीज हुई है, जब भी आपकी डेट रिलीज होती है उसी के बाद आप ये आपको सेंटर्स भी बता देंगे। नेक्स्ट इन्होंने बताया आपका एंट्रेंस टेस्ट और आपके जो इंटरव्यू होता है उसके बेसिस पर किस तरीके से ये मेरिट लिस्ट निकालेंगे। तो याद रखिएगा जो आपके एंट्रेंस टेस्ट होता है उसका 70% वेटेज है और आपका जो इंटरव्यू होता है इसका 30%। सो इस तरीके से आपका 100% होता है, सो 100% में से आपका रिजल्ट बनता है। सो इस तरीके से आपकी मेरिट लिस्ट आएगी। देन उसके बाद इन्होंने नीचे बता रखा है जिन कैंडिडेट्स ने यूजीसी नेट, C S I R, J R F ये सारे एग्जाम जिन्होंने क्वालिफाई कर रखे हैं सो उनको डायरेक्टली इंटरव्यू प्रोसेस के लिए अपीयर होना होता है। सो याद रखेगा इन कैंडिडेट्स को एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना होता, ये डायरेक्टली इनको इंटरव्यू देना होता है, इंटरव्यू प्रोसेस के लिए अपीयर हो सकते हैं ये। और यहाँ पर उन्होंने बताया इनका वेटेज जो है इंटरव्यू का ये 30% होने वाला है। तो इस तरीके से इनकी मेरिट लिस्ट लगेगी। देन नेक्स्ट यहाँ पर उन्होंने कुछ बता रखा है एग्जेम्प्टेड कैटेगरीज वाले के लिए, तो आप यहाँ से एक बार रीड कर लीजिएगा। Then allocation of research supervisor, so research supervisor आपके जो प्रोफेसर है उनको किस तरीके से आपके यहाँ पर uh, सारा प्रोसेस उन्होंने बता रखा है, आप यहाँ से एक बारी रीड कर लीजिएगा। देन नेक्स्ट कोर्स वर्क, आपके कोर्स वर्क से रिलेटेड उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन बता रखी है। देन रिसर्च एडवाइजरी कमिटीज, तो आपको कमिटीज को किस तरीके से आपका वर्क प्रेजेंट करना है, आप किन किन टॉपिक्स पर रिसर्च करने वाले हो, ये सारी चीज़ें आप बता सकते हो। सो ये आपके जब आप PhD entrance examination qualify करते हो, जब आपको इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी में एडमिशन मिलता है, तो ये सारा उसी के बाद का प्रोसीजर है कि आपको सिनॉप्सिस किस तरीके से दिखाना होता है, टेम्पररी रीड रजिस्ट्रेशन, तो ये सारी डिटेल्स जो है ये आप यहाँ से एक बार ही रीड कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैंने आपके साथ वही शेयर कर रखा है कि आपको रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को किस तरीके से आपको फिल करना है और आपके सीट्स कितनी है इस यूनिवर्सिटी में और आपको किस तरीके से एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपेयर करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको पेज नंबर 4 पर इन्होंने पूरा डिटेल में बता रखा है कि आपका जो पीएचडी प्रोग्राम में आपका एडमिशन होगा या एंट्रेंस टेस्ट के बेसिस पर होगा, जिसमें आपका 50% जो होता है ये Research Methodology पर बेस्ड होता है पेपर और 50% आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक पर। सो, मैं आपको बता दूं कि आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च कर रखा है, जिसमें हम आपको Video lectures, notes, mock test और प्रैक्टिस MCQs PDF provide करते हैं। तो मैं आपको ये भी गारंटी देती हूँ, अगर आप हमारा ये कंटेंट यूज़ करते हो, अगर आप हमारा ये कोर्स परचेस करते हो तो आपका हंड्रेड परसेंट इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी प्रोग्राम में सिलेक्शन होने वाला है। ये मैं आपको गारंटी देती हूँ, क्योंकि हमारे इसी कंटेंट से स्टूडेंट्स को कई क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे, डायरेक्टली उनको थर्टी फोर्टी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे। सो याद रखिएगा, हमारे इस कंटेंट को परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है उस पर आपको हमें व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करना है, नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा, और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो दैट्स इट। इस तरीके से आपको हमारे कोर्स के थ्रू प्रिपरेशन करना है और हम इस कोर्स में आपको गाइड भी करते हैं कि किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है, कितना टाइम आपको लगाना है, कितना फोकस रहना है आपको, किस टॉपिक पर आपको कितना टाइम स्पेंड करना है, ना आपको स्टडी मटेरियल यूज़ करना है, ज़्यादा भी आपको नहीं पढ़ना है, कम कंटेंट का भी आपको यूज़ नहीं करना है, लिमिटेड कर कर आपकी आपको प्रिपरेशन करनी है और लिमिटेड स्टडी कर कर आपको आपकी प्रिपरेशन करनी है और उसी के साथ साथ आपको आपके एंट्रेंस टेस्ट को क्वालिफाई कर सकते हो। सो दैट्स इट। इस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है और मैंने आपको सारी डिटेल बता चुकी हूँ। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। And thank you for watching this video.